असलावलेकूम, आज हम बनाएंगे आलू मतर की सिबजी बहुत ही टेस्टी, डिलेशियस और एजी रेसिपी है, आप इसे ज़रू ट्राइ कीजेगा रोटी के साथ बहुत ही बहतरीन लगती है ये रेसिपी इसके लिए हमें चाहिए वन कप फ्रेश, ग्रीन पीस, ताजे हरे मतर, अच्चे से वाश करके उसको पानी में रखेए साथ में हम वन फूट कप आलू को भी क्यूब्स में कट करके पानी में रखेंगे गैस को रखें मीडियम फ्लेम पर अब हम पैन में वन टेबल स्पून ओयल डालेंगे तेल डाले सबसे पहले हाफ टी स्पून साबस जीरा डालें क्युमिन सीट्स 30 सेकंड के लिए उसको क्रेकल होने दीचे वन कप फाइनली चॉप करके ओनियन डालें प्यास बारिक कठी होई डालें अच्चे से इसको मिक्स कीजे जब तक ओनियन सॉफ नहीं हो जाती ट्रांस्लूसर नरब नहीं हो जाती तब तक ओनियन सॉफ हो चुकी है आफ्टर टू मिनिट्स लेटर हम इसमें डालेंगे हाफ कप चॉप की हुए टूमाटोस थर्टी सेकंद्स अच्चे से मिक्स करके लेजे आफ्टर हाफ मिनिट लेटर ग्रास को कीची लो फ्लेम पर अब हम स्पाइसे साइड करेंगे हाफ टीस्पून टर्मरीक पाउडर हल्दी पाउडर डाले एक पर अच्चे से मिक्स करके लेए नाओ एड क्यूब पोटाटोस हमने जो पोटाटोस क्यूब में कट करके रखे है वो डालेए साथ में हम डालेंगे ताजे मतर ग्रीन पीस वन टीस्पून सॉल्ट नमक डाले एक्रडिंग तो तेस्ट टू स्लिट ग्रीन चिलीज हरे मिश तोड कर डाले मिक्स इट वल नाइसली अच्चे से मिक्स करके लीजिए नाओ मेग गैस और मीडियम फ्लेम गैस को मीडियम फ्लेम पे कीजिए आफ्टर वन मिनिट लेटर हम इसमें हाफ कब पानी आड़ करेंगे मिक्स इट वल हिलाए बॉला चुका है गैस को कीजिए लो फ्लेम पर इसको कवर करके हम जब तक आलू और मेटर पक नहीं जाते तब तक हम उसको कुक करेंगे बीच बीच में उसको हिलाते रहिए ओपन और चेक इट इस रेडी नाओ टोटल 20 मिनिट्स लगे है अब हम गैस को बन कर देंगे थोड़ा सहरा धनिया उपर से गानिश करें देखिए कितना प्यारा गोल्डन कलर आ चुका है अब हम इसको गर्मा करम सर्फ करेंगे रोटी चपार्टी या राइस के साथ सबसे पहले हमारी वीडियो देखने के लिए बेल आइकान पर क्लिक कीचिए बहुत ही खुबसूरत गोल्डन ग्रीन पीस अरेडी नाओ अगर आपको हमारी रेसिपी पसना आई तो प्लीज इसे आप लाइक कीचिए शेर कीचिए अपने फैमिली और फ्रेंज की साथ और प्लीज दो सब्सक्राब मैं चैनल थैंक यू दिलिचाच